नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel पर जिसका नाम है Parikshita Academy। और आज के हमारे इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं हिंदू विधि के स्रोत के अंतर्गत आधुनिक स्रोत के बारे में। और यह इस सीरीज़ का हमारा लेक्चर फोर है। इसके पहले हम तीन लेक्चर अपलोड कर चुके हैं जिसमें हमने हिंदू विधि के प्राचीन स्रोत के बारे में बात की है और आज इसी कड़ी में आगे बढ़ते हुए हम बात करेंगे आधुनिक स्रोत के बारे में। एजुकेशन पॉइंट ऑफ व्यू से वीडियो जो है इम्पॉर्टेंट है, स्पेशली लॉ एस्पिरेंट्स के लिए। सो गाइस, वीडियो में हम आगे बढ़ते हैं, लेकिन उसके पहले कहना चाहेंगे कि अगर आप हमारे इस यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को अंत तक पूरा देखें। हम अब वीडियो की बात करते हैं तो हम विधि यानी कि लॉ के एक बेसिक चीज़ को समझ रहे हैं और ये वाला जो टॉपिक है हमारा Hindu Law के अंतर्गत आता है कि किस प्रकार से आज वर्तमान में हमारी विधि जो इससे Hindu Law से रिलेटेड है वो कैसे आई, क्या उसका प्राचीन प्रारूप रहा है, तो वो सारी चीज़ें हमें हिंदू विधि के स्रोत से समझ में आती है, जो कि मुख्य रूप से दो भागों में डिवाइड होता है, प्राचीन और आधुनिक स्रोत। प्राचीन में हमने श्रुति देखा जिसके अंतर्गत वे अंतर्गत वेद वेदांग की बात करी, फिर हमने स्मृति की चर्चा करी, फिर प्रथाएं रीतियों की लोक रीतियों की बात करी, then हमने उसके बाद जो है भाष्य और निबंध की भी बात की है। Then इस कड़ी में हम आगे बढ़ते हुए आज आ गए हैं आधुनिक स्रोत के बारे में। तो आधुनिक स्रोत की अगर हम बात करें तो ये मुख्य रूप से तीन तरीके के होते हैं। न्यायिक निर्णय यानी कि जजमेंट। कोई भी केस जब लोअर कोर्ट से सेशन कोर्ट से फिर हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट में आता है तो हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट उसके ऊपर अपने कुछ जजमेंट देते हैं जिसको हम बोलते हैं न्यायिक निर्णय, और उन्हीं जजमेंट को मैक्सिमम केसेस में जो उनके सिमिलर है एज ए रेफरेंस इस्तेमाल किया जाता है। इसके बाद आता है विधान यानी कि लेजिस्लेशन, यानी कि कुछ तमाम मुद्दे या प्रमुख मुद्दों पर जो आ, संसद या फिर राज्य की विधानसभा कानून बनाती है अपने अपने क्षेत्राधिकार के अंतर्गत, तो वो विधान इसके अंतर्गत आते हैं। और तीसरा एक जो कंसेप्ट है वो है न्याय साम्य और सद्विवेक। That mean कुछ ऐसे आ, इतना मतलब विधान पारित होने के बाद, जजमेंट के बाद भी कहीं कहीं पर जो है जो जज होते हैं उनको न्याय साम्य और सद्विवेक अर्थात अपने विवेक के आधार पर, उस परिस्थिति के आधार पर जो है निर्णय करना होता है। सो गाइस, हम आधुनिकता पे आ चुके हैं और इस आधुनिकता में प्राचीनता का गहरा महत्व है। जब कानून बनाए गए, विधान बनाए गए, तो यहाँ पर इस बात को ध्यान रखा गया कि किसी भी धर्म के विरोध में ना रहे और लोक रीति के विरोध में ना रहे, किसी पशु के विरोध में ना रहे। That mean हर चीज़ को ध्यान में रखते हुए जो है कानून पास किए जाते हैं और प्रथाएं और रूढ़ियों को शामिल भी किया जाता है।
तो प्राचीनता का अपना एक विशेष महत्व है ही। तो चलिए इस कड़ी में अब हम बात करते हैं न्यायिक निर्णय को समझते हैं। न्यायिक निर्णय की अगर हम बात करें तो ये न्यायिक निर्णय वे हैं जो हिंदू विधि पर न्यायालय के द्वारा घोषित किए जाते हैं और विधि के स्रोत समझे जाते हैं। न्यायिक निर्णय ने किसी सीमा तक जो है भाष्य की विधि का अतिक्रमण कर लिया है। हम भाष्य हमने आगे पढ़ा है जिसको हम कमेंट्रीज कहते हैं, जो स्मृतियों पर टीकाएं होती हैं विधि से संबंधित, तो उसकी विधि का बहुत हद तक अतिक्रमण कर लिया है, क्योंकि केस टू केस के डिपेंडेंसी के कारण जो है केस का प्रारूप बदल जाता है। अगर हम आगे और बात करें तो प्रिवी काउंसिल तथा सर्वोच्च न्यायालय के निर्णय जो है भारत के सभी न्यायालयों पर बाध्यकारी प्रभाव रखते हैं। ठीक है, जब देश हमारा उन्नीस सौ सैंतालीस के पहले गुलाम था, ब्रिटिशर्स का राज था, तो जो अपील का सर्वोच्च न्यायालय होता था वो प्रिवी काउंसिल को कहा जाता था। ठीक है, तो आज भी स्पेशली जो संविदा अधिनियम है, भारतीय संविदा अधिनियम अठारह सौ बहत्तर के तहत जब केस आए जाते हैं तो उसको में बहुत सारे जजमेंट प्रिवी काउंसिल से लिए जाते हैं। अदरवाइज तो अब जो है हमारे लिए, भारत के लिए, जब हम आज़ाद भारत में है तो सर्वोच्च न्यायालय ही सर्वोपरि है। ठीक है, तो सर्वोच्च न्यायालय के जो निर्णय होते हैं, जो जजमेंट होते हैं, वो सभी न्यायालयों पर बाध्यकारी प्रभाव रखते हैं। तो यहाँ पर हम इसी की बात कर रहे हैं, तो न्यायिक निर्णय भी इसी के अंतर्गत आता है। तो इस प्रकार के स्रोतों में प्रिवी काउंसिल, सर्वोच्च न्यायालय, उच्च न्यायालय तथा भारत के चीफ कोर्ट के, भारत के जो चीफ कोर्ट है उसके निर्णय आते हैं। किसी वाद विशेष के निर्णय में न्यायालय उस वाद विवाद पर प्राप्त सभी निर्णय का सिंहावलोकन करता है तथा उसके विषय में अपने मत का विनिश्चीकरण करता है। कोई भी पूर्ण निर्णय विधि का साक्ष्य नहीं होता, बल्कि उसका स्रोत भी होता है तथा न्यायालय का पूर्ण पूर्व निर्णय से बाध्य होते हैं। ये चीज़ें, बातें हमें याद रखनी है। न्यायिक निर्णय के माध्यम से पूर्व हिंदू विधि में प्रिवी काउंसिल ने महत्वपूर्ण परिवर्तन कर दिया है। ठीक है, जब देश गुलाम था और अंग्रेज चूंकि हमारी भावनाओं को, हमारे धर्म को नहीं समझ पाते थे, तो वो उनके अकॉर्डिंग निर्णय करते थे, जिसके कारण जो स्त्री धन है, दत्तक ग्रहण, इच्छा पत्र तथा सहदायी की संपत्ति तथा उसके हस्तांतरण की विधियों में कई संशोधन किए गए। ठीक है, हमको जैसा कि हमने देखा है कि अंग्रेज़ों से पहले या जो भी विदेशी व्यक्ति उनके पहले जब भारतीय विधि थी पर्टिकुलर अपने अपने एरिया की, तो किस प्रकार से शासित होती थी, लेकिन अंग्रेज़ों के कारण जो है बहुत सारी चीज़ों में परिवर्तन हो चुके हैं। प्रिवी काउंसिल ने मिताक्षरा विधि में दी गई स्त्री धन की व्याख्या को इतना अधिक संकुचित कर दिया था कि हिंदू उत्तराधिकार अधिनियम उन्नीस सौ छप्पन की धारा चौदह में इसको पुनः सुधारने की आवश्यकता पड़ी। ठीक है, ये बातें हमें याद रखना है। दत्तक ग्रहण तथा अधिनियम उन्नीस सौ छप्पन में पिछले संबंध का सिद्धांत, ये जब हम ये पढ़ेंगे तब ये आपको क्लियर होगा। पिछले संबंध का सिद्धांत प्रिवी काउंसिल द्वारा अमरेंद्र मानसिंह बनाम सनातन सिंह के निर्णय में निरूपित किया गया, जो कि मूल हिंदू विधि में नहीं था। इच्छा पत्र के संबंध में भी प्रिवी काउंसिल ने एकदम नया कानून हिंदुओं पर आरोपित किया और सुप्रीम कोर्ट ने वर्तमान काल में विवाह, दत्तक ग्रहण, स्त्री धन आदि के संबंध में ऐसे अनेक निर्णय दिए हैं जिनसे न केवल विधि के निर्वचन का प्रश्न हल हुआ वरन नए सिद्धांतों का प्रतिपादन भी हुआ। जैसे हम अगर एक छोटे से एग्जाम्पल से आ, समझे तो सी आर पी सी 125, ठीक है। तो सीआरपीसी की जो धारा 125 है ये जो है भरण पोषण से संबंधित होती है। जो भी माता पिता संतान अवयस्क संतान होती है और पत्नी होती है वो अपने पति से मांगती है। जनरली पति पत्नी के केस में केस बहुत चलता है, हालांकि उनके लिए भी। तो भरण पोषण यहाँ पर दे रखा है, केवल ये कह के कि इस धारा के तहत जो पति का कर्तव्य होगा अगर वो अच्छे से कमाता है और इन इन लोगों का भरण पोषण करना। लेकिन यहाँ पर केस टू केस बहुत सारी चीज़ें डिपेंड करती है, ठीक है। तो वो जो जजमेंट है वो जो होता है सुप्रीम कोर्ट या जो होते हैं वो निर्णित करते हैं। कहीं कहीं पर हाई कोर्ट के निर्णय भी होते हैं, लेकिन एक हाई कोर्ट के निर्णय दूसरे हाई कोर्ट पर बाध्यकारी प्रभाव नहीं रखते हैं, वो पर्टिकुलर उस जिले में रखते हैं। तो यहाँ से जो है कई सारे जजमेंट निकल कर आते हैं, अर्थात कानून तो बना दिया ये वाला, लेकिन कानून के तहत डिपेंड करता है क्योंकि हर एक केस की सिचुएशन अलग होती है, परिस्थिति अलग होती है। तो न्यायालय यहाँ पर काफ़ी जो है अवलोकन करते हैं जब केस अपर लेवल तक जाते हैं और फिर जो है जजमेंट का रूप बनकर वो हमारे सामने आ जाते हैं, ताकि निचली अदालत उन्हीं जजमेंट को जो है एप्ली एप्लीकेबल कर पाए, न्याय जो है सुगम हो पाए, जल्दी मिल पाए। अगर हर केस अगर सुप्रीम कोर्ट तक जाएगा तो इससे न्याय में देरी तो होती ही है, बाकी आपको भी पता है क्या होता है। तो ये यहाँ पर बात थी न्यायिक निर्णयों के बारे में। अब हम आते हैं विधान के बारे में। विधान की बात करें तो हिंदू विधि या विधि के स्रोत में अधिनियमों का महत्व वर्तमान काल में बहुत अधिक बढ़ गया है। वस्तुतः विधि का स्रोत आधुनिक युग के नवीन स्रोतों में आता है। हिंदू विधि के वर्तमान कालीन विकास में इसकी बहुत बड़े then है। अब किसी भी देश में विधि निर्मित करने अथवा उसको अगर चेंज करने का अधिकार है तो किसी व्यक्ति विशेष को व्यक्तिगत रूप से नहीं है, बल्कि जो सत्ताधारी दल होता है उनको होता है। हम सभी जानते हैं कि किस प्रकार से हमारे देश में कानून बनता है। अंग्रेजी शासन के बाद भाष्यकारों का विधि के परिवर्तन, निर्माण तथा संशोधन करने का अधिकार समाप्त हो गया है। उसमें उस प्रकार के परिवर्तन आदि करने का अधिकार विधानमंडलों को भी प्राप्त है। हमें पता है जो है अनुसूचियां बना रखी है, जिसमें कुछ विषयों पर केंद्र कानून बनाता है, कुछ पर राज्य कानून बनाता है, कुछ समवर्ती सूची में आते हैं तो दोनों कानून बनाते हैं। आइए यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट कानून की हम बात करते हैं जो जनरली हम पढ़ते हैं। इसके अलावा बहुत सारे कानून हैं, संशोधन होते रहते हैं day by day per day. चलिए तो हम अगर कुछ कानूनों की बात करें, पुराने चलते हैं थोड़ा, जब अंग्रेज थे तो कास्ट डिसेबिलिटी रिमूवल अधिनियम 1850 में पारित किया गया था। इसमें कोई भी हिंदू जाति बहिष्कृत हो जाने पर अथवा धर्म परिवर्तन करने पर अपने परिवार में दान ग्रहण करने के अधिकार से वंचित हो जाता था। विधवा पुनर्विवाह अधिनियम 1856 आया, इसमें हिंदू विधवा के पुनर्विवाह को उसके विवाह के बाद उत्पन्न संतान को वैधता प्रदान की गई। भारतीय ये भारतीय वैश्य नहीं है, वयस्कता है, ओके। भारतीय वयस्कता अधिनियम जो अठारह सौ पचहत्तर आया, इसके बाद बहुत सारे आए। हमने यहाँ पर जो है स्पेशल और कुछ कुछ लिखे। विशेष विवाह अधिनियम अठारह सौ बहत्तर आया, बाद में इसमें संशोधन होकर आज़ादी के बाद चेंज हुआ। इसी प्रकार भारतीय उत्तराधिकार अधिनियम 1955 आया, लेकिन इसके बाद भी 1956 का हम बहुत पढ़ते हैं। हिंदू उत्तराधिकार संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ उनतीस आया। फिर आता है हिंदू दत्तक ग्रहण भरण पोषण अधिनियम उन्नीस सौ छप्पन, विशेष विवाह अधिनियम उन्नीस सौ चौपन, हिंदू विवाह अधिनियम उन्नीस सौ पचपन जो बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है।
हिंदू उत्तराधिकार अधिनियम उन्नीस सौ छप्पन, कुटुंब न्यायालय अधिनियम उन्नीस सौ चौरासी, घरेलू हिंसा से महिलाओं का संरक्षण अधिनियम 2005 और माता पिता के वरिष्ठ नागरिकों का भरण पोषण एवं कल्याण अधिनियम 2007। इसके अलावा कुछ और भी अधिनियम हैं जिस जो कि हम देख सकते हैं। भारतीय संविदा अधिनियम अठारह सौ बहत्तर, भारतीय साक्ष्य विधि अधिनियम अठारह सौ बहत्तर, भारतीय दंड संहिता 1860, ठीक है, जिसको हम बोलते हैं आईपीसी, ठीक है, पुलिस वाले जनरली आईपीसी के सेक्शन ही लगाते हैं। तो ये इस प्रकार से तमाम जो है विधान पारित किए जाते हैं जिससे कि आज की हिंदू विधि शासित होती है और यहाँ से निर्णय किए जाते हैं। इसके अलावा तीसरा कंसेप्ट आता है न्याय साम्य और सद्विवेक का। अगर हम न्याय साम्य और सद्विवेक की बात करें तो हिंदू विधि का स्रोत माना जाता है। वस्तुतः ये प्रत्यय जो है आधुनिक काल में मुख्य रूप से अंग्रेज़ों के द्वारा जोड़ा गया था। इसकी आवश्यकता इसलिए पड़ी क्योंकि समय समय पर न्यायालय के सामने विधि के वास्तविक स्वरूप के निर्धारण में बहुत कठिनाई आती है और इस विषय पर उनको पूर्ण निर्णय भी नहीं प्राप्त होता है। अतः वहाँ पर क्या होता है, इस कंडीशन में न्याय साम्य और सद्विवेक का सहारा लिया जाता है, अर्थात इसके आधार पर जो है निर्णय किए जाते हैं। और ऐसी समस्या को उपस्थित होने पर जिसके संबंध में पहले कोई नियम न हो, न्यायाधीश अपनी न्यायगत साम्य तथा विवेकपूर्ण बुद्धि से निर्णय देते हैं। ये बात न्यायालय में मान्य समझी जाने लगी है। जिस विषय के संबंध में धर्मशास्त्रों में कोई व्यवस्था प्रदान नहीं की गई थी अथवा जहां स्मृतियों में दिए गए पाठ परस्पर विरोधी थे, वहां हिंदू विधि के सामान्य आधार का ध्यान रखते हुए न्यायगत साम्य तथा विवेकपूर्णता को ध्यान में रखते हुए निर्णय देने की बात कही गई है। स्मृतिकार बृहस्पति ने बहुत पूर्व ही इस पहलू पर बल दिया था। उन्होंने कहा था कि धर्मशास्त्रों के आधार पर ही निर्णय नहीं दिया जा सकता है, युक्ति युक्त विचारों का भी आश्रय आवश्यक होता है जो कि पर्टिकुलर केस की परिस्थिति पर निर्भर करता है। और कौटिल्य भी मानते थे कि जहाँ धर्म ग्रंथ न्यायिक विवेक के विरोधी प्रतीत होते हैं वहाँ न्यायिक विवेक को धर्म ग्रंथ की अपेक्षा अधिक महत्व दिया जाता है। ठीक है, तो यहाँ पर भी जो है पर्टिकुलर उस केस की परिस्थितियों को महत्व देने की बात कही जा रही है। सुप्रीम कोर्ट ने गुरुनाथ बनाम गुरुनाथ बनाम कमलाबाई वर्सेस कमलाबाई में निरूपित किया है कि हिंदू विधि में किसी नियम के अभाव में न्यायालय को एक पूर्ण अधिकार है कि वे किसी मामले का निर्णय करने में हिंदू विधि के किसी अन्य सिद्धांत का उल्लंघन नहीं करते। तो हमें ये चीज़ें यहाँ पर याद रखनी है। तो दोस्तों आज के हमारे इस वीडियो में इतना ही, और इसी के साथ हिंदू विधि के स्रोत जो है हमारा ये जो टॉपिक था, एक लेक्चर था, एक खत्म हो चुका है। स्पेशली जो लॉ थ्री ईयर या फाइव ईयर के प्रोग्राम में है, वो जब हिंदू विधि पढ़ते हैं तो वहाँ पर हमें इस टॉपिक को कवर करना रहता है। So education point of view से हमारा ये टॉपिक था। आ, तो बताइएगा वीडियो कैसा लगा, अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और वीडियो को अंत में देखिए और बताइए कि वीडियो आपको कैसा लगा।